अमेरिकी संसद ने युक्रेन को 61 अरब डॉलर का सेन ने पैकेश तो पास कर दिया है लेकिन इसमें हुई देरी की वज़ा से युक्रेन को इसकी भारी की मच्चुकानी पड़ी है फरवरी 2024 में युक्रेन को गोला बारूत की कमी की वज़ा से अफदिवका से हाथ धोना पड़ा और उसके बाद डोनेस के एहम इलाकों से युक्रेनी सेना को उल्टे पैर वापिस भागना पड़ा लेकिन अमेरी की मदद की वज़ा से युक्रेन के उपर रूस के हाथों हार का खत रामंडरा रहा है और ये बात हम नहीं कह रहे बलकि ब्रिटेन की शशस्त्र सेना के पूर्व मुखिया जेम्स हैपी कह रहे है हैपी ने चेतावनी दी है कि अगर युक्रेन की हार होती है तो पश्चिम को नए शीत युद्ध में इसकी कीमत खर बोड डॉलर में चुकानी पड़ेगी हैपी ने ये बात ब्रिटेन के अखबार टेलेग्राफ को दिये एक इंटरव्यू में कही है उनका कहना है कि युक्रेन को पूरे यूरोप में अपनी सुरक्षा को जीतने के लिए और ज्यादा सैनने सहायता पैकेज की जरूरत पड़ेगी हैपी के मुताबिक एक गतिरोध या भगवान ना कदे युक्रेन की हार से एक नया शीत युद्ध पक्का है जो दश्को तक चलेगा और खर्बो डॉलर से ज्यादा इस पर खर्च होंगे बलकि इस से भी ज्यादा खर्च होंगे आपको बता दे कि बिटेन के प्रधानमंत्री रिशी सुनक ने भी युक्रेन की मदद के लिए 53 करोड यूरो की सेनने सहायता देने का एलान किया है इस पैकेज के तहट युक्रेन को हजारो बक्तर बंद गाडियां 40 लाख राउंड छोटे गोला बारूद दिये जाएंगे साथ ही 60 सेनने बोट भी युक्रेनी फौज को मिलेंगी हाला कि पीम सुनक के इस फैसले को लेकर हैपी का कहना है कि इस पैकेज से फ्रेंट लाइन पर ततकाल कोई संतुलन नहीं आएगा लेकिन इस से युक्रेनी एक अंतिम जवाबी कारवाई शुरू कर पाएंगे जिससे तुरंट और पूरी जीत हांसिल की जा सकती है यार नहीं दिये गए तो ये युद्ध छे महीने के भी तरही खत्म हो सकता है वहीं दूसरी तरफ अमेरिका के एक पूर्व लेफटिनेंट और सैन ने एक्सपर्ट डेनियल डेविस का कहना है कि रूस जंग जीतेगा और युक्रेन के लिए इसे जीतना एक दम असंभव है यदि आप भावनाओं को एक तरफ रखें और सामानने रूप से दोनों तरफ ताकत का संतुलन देखें तो युक्रेन के पास वो जन शक्ती नहीं है जो रूस के पास है डेविस का कहना है कि अमेरिका का 61 अरब डॉलर का सैनने पैकेज भी जमीनी स्तर पर कुछ नहीं कर पाएगा क्योंकि ये दुरुभाग्य से एक पूरी तरहा से लेंदेन संबंधी राजनितिक मुद्दा है जो अमेरिका की सियासत में गर्माया हुआ है जो अमेरिका की सियासत में गर्माया हुआ है